हेलो दोस्तों, हाय, मेरा नाम Vedika है। आज मैं आपको सिक्स जापानीज techniques के बारे में बताऊंगी। दोस्तों, जापान एक ऐसा देश है जो हमेशा डेवलप करता है और इसके पीछे ये सिक्स techniques है जो मैं आज आपको बताऊंगी। Technique number one, kaizen. Kaizen मतलब चेंज फॉर गुड। दोस्तों, हम जो भी चेंज करते हैं और न्यू हैबिट्स हमारे अंदर डालते हैं तो वो हमें सडनली नहीं करनी चाहिए, क्योंकि इसके कारण हमारा माइंड वो एक्सेप्ट नहीं करता और बहाने बनाना लगता है। इसलिए हमें कोई भी चेंज धीरे धीरे करना चाहिए। Technique number two, three S. Three S यानी कि sort, set in order and seiso. Seiso मतलब क्लीन। दोस्तों, इन तीनों वर्ड्स का एक ही मीनिंग है, वो यानी कि हम जो चीज़ लेते हैं वो उसी जगह पर रखनी चाहिए, क्योंकि हम इसके कारण हम वो चीज़ जल्दी से ले सकते हैं। वरना दोस्तों, अगर हम देखें तो हमारा सामान इधर उधर पड़ा होता है और तब हमें हमारी ज़रूरत की चीज़ नहीं मिलती और हम बहुत परेशान होते। इसलिए हमें इन थ्री एस का इस्तेमाल करना चाहिए। टेक्निक नंबर थ्री, काय का काकू। दोस्तों, काय काकू यानी कि हमारे पास बहुत सारा काम होता है पर हम वो जल्दी नहीं कर सकते और परेशान होते, तो इसीलिए हमें काय काकू का इस्तेमाल करना चाहिए। मतलब हमें हर काम छोटे छोटे हिस्से में बांटना चाहिए और हमारा टाइम बचाना चाहिए। टेक्निक नंबर फोर, पोमोडोरो। दोस्तों, पोमोडोरो यानी कि हम जो काम करते हैं तो वो काम जल्द से जल्दी हो सके और उसका बेनिफिट भी ज़्यादा हो, तो इसके लिए हमें पोमोडोरो का इस्तेमाल करना चाहिए। टेक्निक नंबर फाइव, इकिगाई। दोस्तों, इकिगाई मतलब हमारा जी हमारी जो कंट्री है तो उस कंट्री के लिए हमारी क्या नीड है, हम क्या कर सकते हैं उस कंट्री के लिए, तो इसे कहते हैं इकिगाई। टेक्निक नंबर सिक्स, दोस्तों टेक्निक नंबर सिक्स यानी कि द रूल ऑफ थ्री, यानी कि दोस्तों हम जो कुछ भी करते हैं, यानी कि हम हम जो काम करते हैं तो उसमें हम बहुत बिजी होते हैं और कुछ काम कर भी नहीं सकते, हमारा टाइम वेस्ट होता है। यानी कि दोस्तों हम सोचते हैं कि ये काम मैं थोड़ी देर बाद करूँगा, तो ऐसा ही होते जाता है और वो काम रुक जाता है। तो इसीलिए हमें द रूल ऑफ थ्री का इस्तेमाल करना चाहिए। यानी कि दोस्तों हमें शेड्यूल बनाना चाहिए और उसी की तरह काम करना चाहिए। धन्यवाद।